नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel KRITI VIDYA TUTORIALS में। मैं हूं मिथिलेश वर्मा और आज हम लोग देख रहे हैं सीडीपी मतलब बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र। उसमें हम लोग आज जिस चैप्टर को देखेंगे उसका नाम है विकास की अवधारणा और अधिगम के साथ उसका संबंध। ये पार्ट टू होगा, इससे पहले हम लोग पार्ट वन देख चुके हैं। तो जो मित्र हमारे पार्ट वन नहीं देख सके होंगे वो पार्ट वन देख लें। इस सीरीज में हम लोग बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न को ले आ, लेकर आते हैं। कहिए कि विभिन्न परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्न को ही लाते हैं, वो चाहे यूपी टेट हो, CTET हो, हरियाणा टेट हो, पंजाब टेट हो, उस तरह के सारे प्रश्नों का कलेक्शन कर लेकर के हम लोग यहाँ आते हैं। तो नो डाउट परीक्षा की दृष्टिकोण से ये सब भी प्रश्न आपके बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाले हैं। और चलिए इसमें हम लोग व्याख्या के साथ भी देखते हैं ताकि आप, आपको ज़्यादा दिनों तक याद रह सके। तो आइए चलते हैं आज का पहला प्रश्न। दोस्तों मैं ये बता दूं, ये वीडियो उन लोगों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है जो JTET की तैयारी कर रहे हैं, CTET की तैयारी कर रहे हैं या झारखंड में होने वाले सीमित आकलन परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं। उन लोगों के लिए भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो देखते हैं आज का पहला प्रश्न कि बाल्यावस्था की प्रमुख मनोवैज्ञानिक विशेषता क्या है? परनिर्भरता, सामूहिकता की भावना, धार्मिकता, चौथा है अनुकरणात्मक प्रवृत्ति का अभाव। तो बाल्यावस्था की प्रमुख मनोविज्ञा मनोवैज्ञानिक विशेषता क्या है? तो इसका आंसर होगा सामूहिकता की भावना। बाल्यावस्था में सामूहिकता की भावना प्रबल होती है। तो आइए हम लोग कुछ और देख लें बाल्यावस्था की प्रमुख मनोवैज्ञानिक विशेषता क्या है। तो कुछ और मनोवैज्ञानिक विशेषता को हम लोग देख लेते हैं। तो बाल्यावस्था में आपका सामूहिकता की भावना होती ही होती है, सामूहिकता की भावना। साथ ही साथ उस समय आपका आत्मनिर्भरता की भावना भी आ जाती है, आत्मनिर्भरता की भावना। बाल्यावस्था में आपका मानसिक योग्यताओं में भी वृद्धि आती है, बच्चे बहुत कुछ सीखने लगते हैं, मानसिक योग्यताओं में वृद्धि आज हो जाती है।
बाल्यावस्था में शारीरिक विकास में स्थिरता आती है, बाल्य शारीरिक विकास में स्थिरता आती है। शैशवावस्था में बहुत तेजी से वृद्धि होती है, लेकिन शारीरिक विकास में बाल्यावस्था जब आता है तो शारीरिक विकास में स्थिरता आती है, थोड़ा यहाँ स्थिर हो जाता है शारीरिक विकास। नेक्स्ट है कि रुचियों में परिवर्तन होने लगते हैं। बाल्यावस्था के रुचियों रुचियों में परिवर्तन होने लगते हैं, आपको परिवर्तन नजर आने लगेगा बाल्यावस्था में, और रचनात्मक कार्यों में आनंद लेने लगते हैं, रचनात्मक कार्यों में आनंद ले लेने लगते हैं। तो मित्रों, ये था आपका बाल्यावस्था की प्रमुख मनोवैज्ञानिक विशेषताएं। तो इस, इस, इस प्रश्न में हमारा जो सही उत्तर होगा वह होगा सामूहिकता की भावना। तो आज का हमारा नेक्स्ट प्रश्न है कि किशोरावस्था में संवेगों की तीव्रता किस प्रकार प्रकट होती है। किशोरावस्था देख लीजिए, हम लोग आ गए किशोरावस्था में संवेगों की तीव्रता किस प्रकार प्रकट होती है। पहला है प्रतिकूल पारिवारिक संबंध, दूसरा है व्यवसाय की समस्या, तीसरा है नई परिस्थिति के साथ समायोजन, और चौथा है उपरोक्त सभी। तो संवेगों की तीव्रता किशोरावस्था में किस प्रकार प्रकट होती है, इसी चार में से एक है। तो आपका जो सही आंसर होगा वह कौन होगा बताएं। इसका सही आंसर जो होना है वह है आपका फोर्थ। किशोरावस्था में आपका सभी प्रकार के संवेगों की तीव्रता होती है, जैसे प्रतिकूल पारिवारिक संबंध किशोरावस्था में हो जाता है, व्यवसाय की भी समस्या होने लगती है और नई परिस्थितियों के साथ समायोजन करने की भी समस्या आती है। तो इसका जो है आपका सही आंसर जो होगा वह होगा फोर्थ। किशोरावस्था में संवेगों की तीव्रता में ये सभी आते हैं, प्रतिकूल पारिवारिक संबंध, व्यवसाय की समस्या, नई परिस्थिति के साथ समायोजन। तो मित्रों, आप इसको समझ रहे होंगे। यदि आपको वीडियो अच्छा लग रहा होगा तो प्लीज़ लाइक बटन तो दबा दें प्लीज़।
नेक्स्ट प्रश्न है कि बाल विकास का अध्ययन क्षेत्र है। बाल विकास का अध्ययन क्षेत्र है। पहला, बाल विकास की विभिन्न अवस्थाओं का अध्ययन। दूसरा, वातावरण का बाल विकास पर पड़ने वाले प्रभावों का अध्ययन। तीसरा है व्यक्तिक विभिन्नताओं का अध्ययन। चौथा है उपरोक्त सभी। तो इसका सही आंसर जानने से पहले हम लोगों को ये जान लेना पड़ेगा कि बाल विकास कहते किसको हैं। उसके बाद यदि हम लोग ये जान लिए बाल विकास किसे कहते हैं तो इसका आंसर हमें अपने आप प्राप्त हो जाएगा। तो बताइए बाल विकास किसे कहते हैं? तो इसको हम थोड़ा लिख देते हैं मित्रों। बाल विकास किसे कहते हैं? तो मनुष्य के जन्म से लेकर के, मनुष्य के जन्म से लेकर किशोरावस्था के अंत तक, किशोरावस्था किशोरावस्था के अंत तक उनमें होने वाले, उनमें होने वाले जैविक, होने वाले जैविक व मनोवैज्ञानिक मनोवैज्ञानिक परिवर्तनों को, मनोवैज्ञानिक परिवर्तनों को हम लोग बाल विकास कहते हैं, बाल विकास कहते हैं। तो मित्रों आप समझ गए होंगे कि बाल विकास कहाँ से कहाँ तक, मनुष्य के जन्म से लेकर किशोरावस्था के अंत तक उसमें होने वाले जैविक व मनोवैज्ञानिक परिवर्तनों को बाल विकास कहते हैं। तो बाल विकास का अध्ययन क्षेत्र क्या हो सकता है? बाल विकास की विभिन्न अवस्थाओं का अध्ययन, ये भी सही है आपका। वातावरण का बाल विकास पर पड़ने वाले प्रभावों का अध्ययन, ये भी बाल विकास का अध्ययन क्षेत्र है। व्यक्तिक विभिन्नताओं का अध्ययन, व्यक्तिक विभिन्नता कहते हैं कि सभी एक जैसे नहीं होते हैं, कुछ फास्ट सीखते हैं, कुछ तेज स्लो सीखते हैं, कुछ मीडियम गति से सीखते हैं, कुछ किसी चीज़ में इंटरेस्ट रखते हैं, तो मतलब विभिन्नता। तो बाल विकास के अंतर्गत इसको भी पढ़ते हैं। तो कुल मिला के हमारा जो आंसर होगा वह होगा फोर्थ नंबर। तो मित्रों आप इसको समझे होंगे। सबसे पहली बात, आप बाल विकास कहते किसको हैं ये जानना था, तो हम लोग उसको भी जान लिए। यदि मेरा एक्सप्लेनेशन दोस्तों अच्छा लगे तो प्लीज़ आप लाइक बटन जरूर दबा दें।
नेक्स्ट प्रश्न है मित्रों कि व्यवहारवादी खाली स्थान ने कहा है, मुझे नवजात शिशु दे दो, मैं उसे डॉक्टर, वकील, चोर या जो चाहूं बना सकता हूं। तो व्यवहारवादी मनोविज्ञान, इसमें आपको मनोवैज्ञानिक छांटना है कि व्यवहारवादी मनोवैज्ञानिक कौन है और ये कथन किनका है। मुझे नवजात शिशु दे दो, मैं उसे डॉक्टर, वकील, चोर या जो चाहूं बना सकता हूं। ये किनका कहना है आप बताएँगे दोस्तों। तो ये कहना है आपका व्यवहारवादी मनोवैज्ञानिक वाटसन का। ध्यान दीजिएगा, वाटसन जो थे, वाटसन अमेरिका के अमेरिका के प्रसिद्ध मनोवैज्ञानिक थे, प्रसिद्ध मनोवैज्ञानिक थे। वाटसन व्यवहारवादी मनोवैज्ञानिकों में, वाटसन व्यवहारवादी मनोवैज्ञानिकों में मनोवैज्ञानिकों में अग्रणी थे। वाटसन ने मनोविज्ञान के क्षेत्र में व्यवहारवाद को स्थापित किया और मानव विकास में व्यवहारवाद की भूमिका का भूमिका को महत्वपूर्ण माना। इन्होंने अपने व्यवहारवादी दृष्टिकोण को इन्होंने अपने व्यवहारवादी दृष्टिकोण को 1913 में कोलंबिया विश्वविद्यालय में प्रस्तुत किया था। कोलंबिया विश्वविद्यालय में प्रस्तुत किया। इनका प्रमुख कथन था, मुझे नवजात शिशु दे दो, मैं उसे डॉक्टर, वकील, चोर या जो चाहूं बना सकता हूं। तो मित्रों, इसका सही आंसर जो होना है वह है तीसरा।
नेक्स्ट प्रश्न है कि हॉल के सिद्धांत निम्न में किसकी व्याख्या करता है? हॉल के सिद्धांत निम्न में किसकी व्याख्या करता है? बुद्धि की प्रकृति, अधिगम में अभिप्रेरणा की भूमिका, मूल्यों का विकास, किशोरावस्था का विकास। तो हॉल का सिद्धांत इन चारों में से किससे संबंधित है? प्लीज आप लोग बताने का प्रयास करें। तो हॉल का जो सिद्धांत है वह किसकी व्याख्या करता है? तो ध्यान रखेंगे किशोरावस्था, हॉल किशोरावस्था की, इनका पूरा नाम जान लें, Stanley, Stanley Hall, Stanley, Stanley Hall इनका पूरा नाम, ने 1904 में प्रकाशित अपनी पुस्तक, 1904 में प्रकाशित अपनी पुस्तक, पुस्तक का नाम याद रखेंगे दोस्तों, थोड़ा इंपॉर्टेंट है। उनका जो पुस्तक छपा था नाम था एडोलेसेंस, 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 एडोलेसेंस। ये स्टेनले हॉल ने 1904 में प्रकाशित किया था। तो स्टेनले हॉल ने 1904 में प्रकाशित अपनी पुस्तक एडोलेसेंस में किशोरावस्था के बारे में, में किशोरावस्था के विकास को ध्यान दीजिएगा, किशोरावस्था के विकास को आकस्मिक विकास के सिद्धांत, ये भी प्रश्न आपका आ सकता है। आकस्मिक, अचानक जिसको कहते हैं, आकस्मिक विकास के सिद्धांत, आकस्मिक विकास के सिद्धांत के अंतर्गत के अंतर्गत व्याख्यायित किया है, लेक्चर व्याख्यायित किया है। और इनके अनुसार कहना है कि किशोर में, किशोर में जो शारीरिक, मानसिक और संवेगात्मक परिवर्तन होते हैं, संवेगात्मक परिवर्तन होते हैं, वे अकस्मात होते हैं, वे अकस्मात होते हैं। तो मित्रों, ये कोटेशन भी आपका बहुत ही इम्पोर्टेंट है कि किशोरों में जो शारीरिक, मानसिक और संवेगात्मक परिवर्तन होते हैं वे अकस्मात होते हैं। ये किसका कथन है? आपसे ये भी प्रश्न पूछ सकता है। तो ये कथन है स्टेनले हॉल का। और तो स्टेनले हॉल का यहाँ प्रश्न हम लोग जो देख रहे थे, स्टेनले हॉल का सिद्धांत निम्न में किसकी व्याख्या करता है? तो सारा जो फोकस है इसका तो वह है किशोरावस्था का। तो आप इसको नहीं भूलेंगे। आप हॉल का सिद्धांत किसकी व्याख्या करता है? तो किशोरावस्था की। और ये ध्यान दीजिएगा, किशोर में जो शारीरिक, मानसिक और संवेगात्मक परिवर्तन होते हैं वे अकस्मात होते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है मित्रों कि इनमें से कौन सा सिद्धांतकार का मत स्पष्ट करता है कि बच्चे अपने वृद्धि व विकास हेतु कठोर परिश्रम करते हैं? ये कथन किनका है, किनके मत के अनुसार यह है कि बच्चे अपनी वृद्धि व विकास हेतु कठोर परिश्रम करते हैं? किनका मत है? बंडूरा, मैस्लो, स्किनर, चौथा है पियाजे। तो इसका जो सही आंसर होगा आपका वह होगा मैस्लो। मैस्लो मनोविज्ञान के मानववादी सिद्धांत के प्रतिपादक, ध्यान दीजिएगा, मनोवैज्ञानिक नहीं, मनोविज्ञ, मनोविज्ञान के, मनोविज्ञान के मानवतावादी, मानवतावादी सिद्धांत के प्रतिपादक, सिद्धांत के प्रतिपादक अमेरिकी वैज्ञानिक, अमेरिकी मनोवैज्ञानिक अमेरिकी मनोवैज्ञानिक अब्राहम मैस्लो थे। अब्राहम मैस्लो थे।
तो मैस्लो कौन थे? तो मनोविज्ञान के मानवतावादी सिद्धांत के प्रतिपादक अमेरिकी वैज्ञानिक अब्राहम मैस्लो थे। और इनके अनुसार मनुष्य मूल रूप में अच्छा व आदरणीय होता है और यदि उसकी परिवेशीय दशाएं या परिस्थितियां अनुकूल हो तो वह अपने शील गुणों का सकारात्मक विकास करता है, किंतु परिस्थिति व दशाएं अनुकूल न होने के कारण उसे अपनी बुद्धि का विकास के लिए कठोर परिश्रम करना पड़ता है। तो ये कथन जो आपका है वह मैस्लो का है और इसमें ये बोला गया कि यदि परिस्थितियां अनुकूल है तो वह अपने शील गुणों का सकारात्मक विकास करता है, यदि परिस्थितियां अनुकूल न हो तो उन्हें अपने बुद्धि के विकास के लिए कठोर कठोर परिश्रम करने पड़ते हैं। तो यह कथन है आपका मैस्लो का। और ये मैस्लो जो थे आपका मानवतावादी सिद्धांत के प्रतिपादक थे। मित्रों ये लिख लूँ क्या, बहुत इंपॉर्टेंट लग रहा है, थोड़ा सा इनका कथन लिख लेते हैं। इनके अनुसार, इनके अनुसार मैस्लो के अनुसार मनुष्य मूल रूप से अच्छा व आदरणीय होता है, अच्छा व आदरणीय होता है। सभी मनुष्य मूल रूप से अच्छा व आदरणीय होता है। बहुत ही अच्छा स्टेटमेंट लगा हमको ये। और यदि उनके परिवेशीय दशाएं और यदि उनके परिवेशीय दशाएं परिवेशीय दशाएं व परिस्थितियां परिस्थितियां अनुकूल हो तो अनुकूल हो तो वह अपने तो वह अपने शील गुणों का शील गुणों का सकारात्मक विकास करता है। कौन विकास करता है? सकारात्मक विकास करता है। सकारात्मक विकास सकारात्मक विकास करता है।
किंतु यदि परिस्थिति दशा यदि परिस्थिति दशाएँ अनुकूल न हो, सबों का अनुकूल नहीं होता है मित्रों, अनुकूल न हो तो उसे अपनी बुद्धि के विकास के लिए, उसे अपनी बुद्धि के विकास के लिए, विकास के लिए कठोर परिश्रम करना पड़ता है। कठोर परिश्रम करना पड़ता है। तो ये सब डिपेंड करता है आपका परिवेशीय दशाएँ व परिस्थितियाँ पर। नेक्स्ट है मित्रों कि विद्रोह की भावना की प्रवृत्ति निम्न में से किस अवस्था से संबंधित है? विद्रोह की भावना की प्रवृत्ति निम्न में से किस अवस्था से संबंधित है? पहला है बाल्यावस्था, दूसरा है शैशवावस्था, तीसरा है पूर्व किशोरावस्था, चौथा है मध्य किशोरावस्था। विद्रोह की भावना की प्रवृत्ति कब होता है, किस अवस्था से संबंधित है? तो इसका आप ध्यान रखेंगे, यह विद्रोह की भावना की प्रवृत्ति आपको पूर्व किशोरावस्था में देखने को मिलेगा। तो मित्रों आप बताइए कि पूर्व किशोरावस्था किसको कहते हैं, किस एज को पूर्व किशोरावस्था कहते हैं? तो ध्यान दीजिएगा कि पूर्व किशोरावस्था, पूर्व किशोरावस्था का जो उम्र होता है वह होता है 12 से 14 वर्ष। 12 से 14 वर्ष जो होता है वह पूर्व किशोरावस्था कहलाता है। पूर्व किशोरावस्था के किशोर में शारीरिक और मानसिक, शारीरिक और मानसिक स्वतंत्रता की प्रबल भावना होती है, प्रबल भावना होती है। उसमें विद्रोह की ज्वाला फूट पड़ती है। और ध्यान दीजिएगा, कॉलसेनिक एक मनोवैज्ञानिक हैं, कॉलसेनिक, कॉलसेनिक, कॉलसनिक भी लिखा हुआ मिलेगा आपको। कॉलसनिक का कथन है, आपको ये ध्यान रखना है, कॉलसनिक का कथन ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कहता है किशोर प्रौढ़ों को प्रौढ़ों को अपने मार्ग में, अपने मार्ग में बाधा समझता है, बाधा समझता है, तो उसे अपनी स्वतंत्रता का, तो उसे अपनी स्वतंत्रता का, सॉरी सॉरी सॉरी, जो जो यहाँ होगा, बाधा समझता है, जो किशोर प्रौढ़ों को अपने मार्ग में बाधा समझता है, जो उसे अपनी स्वतंत्रता का लक्ष्य प्राप्त करने से, प्राप्त करने से रोकता है, करने से रोकता है। तो यह कथन है आपका कॉलसनिक का। और किशोर प्रौढ़ों को, प्रौढ़ों मतलब इससे आगे वाला स्टेज को, प्रौढ़ों को अपने मार्ग में बाधा समझता है, मतलब इससे अपने उम्र, अपने से थोड़ा उम्र ज़्यादा वाले उम्र को अपने मार्ग में बाधा समझता है, जो उसे अपनी स्वतंत्रता का लक्ष्य प्राप्त करने से रोकता है। सही बात है भाई, हम लोग किशोर, किशोरों को गलत रास्ता में जाने से रोकते हैं, जो उसकी स्वतंत्रता का हनन हो जाता है। इसीलिए वह क्या करता है, ये का स्टेटमेंट है कलसनिक का कि स्वतंत्रता का लक्ष्य प्राप्त करने से रोकता है। तो कौन? प्रौढ़। प्रौढ़ को अपने मार्ग में बाधा समझता है। कौन? तो किशोर। नेक्स्ट है कि विकास के परिणाम स्वरूप, विकास के परिणाम स्वरूप नवीन विशेषताएँ और नवीन योग्यताएँ प्रकट होती है। यह कथन किसने दिया है? विकास के परिणाम स्वरूप नवीन विशेषताएँ और नवीन योग्यताएँ योग्यताएँ प्रकट होती है, यह कथन किसने दिया है? तो आपका ऑप्शन है गैस, गैसेल, हरलॉक, मेरेडिथ, चौथा है डगलस और हॉलैंड। तो विकास के परिणात्मक परिणाम स्वरूप नवीन विशेषताएँ और नवीन योग्यताएँ प्रकट होती है, यह कथन जो है वह है आपका हरलॉक का। हरलॉक का यह कथन है। तो आपका जो सही आंसर होना है वह है दूसरा। और हरलॉक ने बालक के विकास को परिभाषित करते हुए लिखा है कि विकास की प्रक्रिया बालक की गर्भावस्था से उसकी मृत्यु तक एक क्रम में चलती है तथा प्रत्येक अवस्था का प्रभाव दूसरी अवस्था पर पड़ता है। तो ध्यान दीजिएगा, हरलॉक का स्टेटमेंट आप ध्यान रखिएगा। तो यही है कि एक अवस्था का प्रभाव दूसरी अवस्था पर पड़ता है, इनका कहना है। और इनके अनुसार विकास के परिणाम स्वरूप नवीन विशेषताएं और नई नई योग्यताएं प्रकट होती है। तो यह कथन किसका है? तो आपका हरलॉक का है। और इनका कहना है कि हरलॉक के अनुसार, एक जरा सा लिख लें कि हरलॉक के अनुसार विकास की प्रक्रिया, ध्यान दीजिएगा, विकास की प्रक्रिया, विकास की प्रक्रिया बालक की, बालक की गर्भावस्था, गर्भावस्था से उसकी मृत्यु तक, से मृत्यु तक एक समान रूप से चलती है, एक मृत्यु तक एक क्रम में, एक क्रम में चलती है। तथा प्रत्येक अवस्था का, तथा प्रत्येक अवस्था का प्रभाव, का प्रभाव दूसरे पर पड़ता है, दूसरे अवस्था पर पड़ता है। तो ये मित्रों था हरलॉक का स्टेटमेंट। और नेक्स्ट है आपका बच्चे के अच्छे चरित्र निर्माण के लिए। पहला ऑप्शन है पाठ्य पुस्तकों में चरित्र निर्माण संबंधी पाठ होने चाहिए। दूसरा है चरित्र निर्माण के लिए व्याख्यान दिए जाने चाहिए। तीसरा है कक्षा कक्ष गतिविधि इस प्रकार से हो कि बच्चों को चरित्र निर्माण में सहायता मिल सके। चौथा है महापुरुषों की जीवनी बच्चों को पढ़ाई जानी चाहिए। तो आपका जो सही आंसर होगा वह होगा कि बच्चों के अच्छे चरित्र निर्माण के लिए हमें क्या करना चाहिए। तो आप बताएं इसका ऑप्शन आपके हिसाब से क्या होना चाहिए। तो इसका जो सही आंसर होगा, सही उत्तर होगा, वह होगा तीसरा, कक्षा कक्ष गतिविधि इस प्रकार से हो कि बच्चों को चरित्र निर्माण में सहायता मिल सके। इसके लिए शिक्षक को क्या करना चाहिए? इसके लिए, इसके लिए शिक्षक आदर्श, आदर्शात्मक, आदर्शात्मक गुण, कक्षा कक्ष की, कक्षा कक्ष की सामाजिक अंतः प्रक्रिया एवं सहयोगात्मक व्यवहार एवं सहयोगात्मक व्यवहार महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। तो एक शिक्षक को बच्चे के अच्छे निर्माण के लिए शिक्षक में आदर्शात्मक गुण होने चाहिए। कक्षा कक्ष सामाजिक अंत प्रक्रिया एवं सहयोगात्मक व्यवहार महत्वपूर्ण निभाता है। यदि हम लोग सहयोगात्मक व्यवहार रखें कक्षा में तो बच्चे के अच्छे चरित्र निर्माण हो सकते हैं। तो इसका सही आंसर होगा कि बच्चे के अच्छे निर्माण के लिए कक्षा कक्ष की विधि गतिविधि इस प्रकार से हो कि बच्चों के चरित्र निर्माण में सहायता मिल सके। नेक्स्ट है कि मानव विकास है, मानव विकास है मात्रात्मक, गुणात्मक, कुछ सीमा तक अपमानीय, चौथा है एक और दो। तो कौन होगा मित्रों? मानव विकास क्या है? मात्रात्मक है, गुणात्मक है, क्या है? तो इसका जो सही आंसर होगा वह है चौथा। विकास, मानव विकास जो है वह मात्रात्मक भी है और गुणात्मक भी है। तो इसका सही आंसर हमारा होगा चार। मानव का विकास मात्रात्मक और गुणात्मक दोनों रूपों में होता है। मात्रात्मक में क्या आता है? मात्रात्मक यदि बात करें मात्रात्मक, तो मात्रात्मक के अंतर्गत क्या आएगा आपका? आपका आएगा लंबाई, आपका आएगा भार, आपका आएगा विभिन्न अंगों के आकार, विभिन्न अंगों के आकार का बढ़ना, आकार का बढ़ना, ये सब आपका हो गया मात्रात्मक। और यदि बात करें गुणात्मक, गुणात्मक में आपका क्या आएगा? यदि बात करें गुणात्मक विकास, तो गुणात्मक विकास के अंतर्गत आपका आएगा योग्यता, आपका आएगा योग्यता, है ना। उसके बाद आएगा क्षमता अभिवृद्धि, क्षमता अभिवृद्धि बुद्धि, उसके बाद आपका आएगा व्यक्तित्व, व्यक्तित्व आपका आएगा गुणात्मक में व्यक्तित्व। फिर आएगा आपका रुचि, फिर आपका आएगा चिंतन। ये सब आपका आपका गुणात्मक हुआ। और मात्रात्मक मतलब लंबाई, भार, विभिन्न अंगों के आकार का बढ़ना। तो मित्रों, यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, यदि आपको समझ में आया हो, तो आप प्लीज़ मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हों तो मित्रों मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें, इससे और बेल आइकन्स को ज़रूर दबा दें। इससे होगा क्या कि मैं जब भी वीडियो को अपलोड करूंगा तो इसकी सूचना आपको तुरंत मिलेगी। धन्यवाद मित्रों, आपने शुरू से अंत तक वीडियो को देखा, इसके लिए आपको तहे दिल से धन्यवाद।